अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि लास्ट लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Forensic Pharmacy और इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे hospital pharmacy और उसके बाद हम लोग क्लिनिकल pharmacy पढ़ेंगे, राइट। सबसे पहले पहले Forensic Pharmacy। आप लोग कहते हैं Forensic Pharmacy pharmacy की एक ऐसी फील्ड है जिसके अंदर हम लोग ड्रग और ड्रग से रेलिवेंट तमाम तर लॉस के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि कानून के बारे में। आप लोग ड्रग को कैसे सेल करते हो, कैसे परचेज करोगे, कैसे महफूज करोगे, कैसे आप एक इदारा ओपन करते हो या फिर आप लोग एक इंडस्ट्री खोलते हो, या फिर मीन वो तमाम तर मामलात जो कि ड्रग या ड्रग से रेलिवेंट है, राइट। आप लोग कहते हो the branch of pharmacy with that deals with the study of drug laws, यानी कि जिसमें हम लोग पढ़ते हैं, मुताला करते हैं drug laws के बारे में, यानी कि ड्रग के कानून के बारे में, is known as forensic pharmacy. इसके साथ ये करता क्या है? The forensic pharmacy deals with the legal aspects of pharmacy practice, यानी कि जितने भी जो कानूनी पहलू हैं I mean drug से रिलेटेड या फिर pharmacy practice से रिलेटेड, वो तमाम तर पहलू आपके Forensic Pharmacy में आते हैं। The aspects on which forensic stress down are following, और वो पहलू जिसके ऊपर ये फील्ड या फिर फॉरेंसिक्स जो हैं या फिर pharmacist जो है वो ज़्यादा जोर देता है, वो कौन-कौन से पहलू हैं? एज फॉर एग्जांपल आप लोग कहते हो तमाम तर जिम्मेदारियाँ या फिर वो तमाम तर फ़राइज़ जो कि सर अंजाम मीन जो कि होते हैं गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के, यानी कि हुकूमती अहदेदारों के या ओहदे के, हुकूमती ओहदे के। नंबर सेकंड, आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप लोग drug industry को कैसे ओपन करते हो, ठीक है, रजिस्टर कैसे करवाते हो, दर्ज अंदराज कैसे करवाओगे, और इसी तरह से कोई भी institute ओपन करना चाहते हो, लाइक जैसे आप लोगों का फार्मेसी टेक्नीशियन institute है, अगर आप लोग फार्मेसी टेक्नीशियन institute ओपन करवाना चाहते हो या फिर फॉर्म डी जहाँ पे डी फार्मेसी करवाई जाए, आप ऐसा इदारा खोलना चाहते हो तो उसको किस तरह से अंदराज करवाया जाएगा उसके बारे में पढ़ा जाता, उसके बारे में हम लोग इसके अंदर देखते हैं, पढ़ते हैं। और इसके साथ साथ हम लोग ये भी देखते हैं कि किस तरह से लाइसेंस हासिल किया जाता है, ऑब्टेन हासिल किया जाता है लाइसेंस किसका, manufacturer परचेज, यानी कि licence to manufacturer, purchase and sale drugs medicine, यानी कि आप लोग किस तरह से ड्रग को परचेज करते हो, ख़रीदते हो और सेल यानी कि बेचते हो या फ़रोख्त करते हो अपनी ड्रग्स या मेडिसिन्स को। इसके बाद आप लोग पढ़ोगे कि what is the hospital pharmacy. Hospital pharmacy यानी कि एक ऐसी pharmacy जिसके अंदर आप लोग मेडिसिन्स प्रोवाइड करते हो, कहाँ पर, hospital में, ठीक है। अगर हम लोग hospital की बात करें तो आप लोग कहते हो कि hospital जो है वो एक ऐसा institute है, एक ऐसा इदारा है जहाँ पर इल पेशेंट्स आर ट्रीटेड, यानी कि जो बीमार, यानी कि जो मरीज़ हैं उनका इलाज होता है।
The hospital pharmacy is the department or institution of any hospital where the pharmacy practice has been done. यानी कि एक ऐसा इदारा है या फिर institution या फिर महकमा department है जहाँ मीन आपके hospital का, किसी भी hospital का, जहाँ पर pharmacy practice हो रही हो, ठीक है। और जो pharmacist आपके hospital pharmacy में काम करेगा उसको आप लोग hospital pharmacist कहेंगे, राइट। अब हम लोग देखेंगे कि hospital pharmacy में जो pharmacist काम कर रहा है उसके जनरल responsibilities क्या हैं, राइट। अगर आप लोग किसी भी असिस्टेंट pharmacist या फिर आप लोग फार्मेसी टेक्नीशियन या फिर pharmacist का जो मेन काम है hospital में मौजूद फार्मेसी पर या फिर work main working area of any hospital pharmacy, वो क्या है कि वो purchase करे यानी कि ख़रीदे वो मयार की मीन अच्छे मयार की मेडिसिन्स को, फिर कि मेडिसिन्स को मैनेज करके रखे, मेडिसिन मैनेजमेंट करे, तरतीब के साथ रखे उनको, और मीन कौन सी लेनी है कौन सी नहीं लेनी, कौन सा किसका स्टॉक ज़्यादा है और कौन कम कम रह गई हैं, कौन से एक्सपायर हैं, यानी कि उन तमाम तर मेडिसिन्स को मैनेजमेंट करके रखें। नेक्स्ट थिंग कि डिस्पेंसिंग ऑफ मेडिसिन, आप लोगों को चाहिए कि आप लोग इनडोर पेशेंट्स को और आउटडोर पेशेंट्स को, यानी कि वो पेशेंट्स जो आपके hospital में मौजूद हैं, यानी कि आपके hospital में उन मीन एडमिट हुए हुए हैं, और वो वाले पेशेंट जो बाहर से बाहर ले जाते हैं दवा को, वो उन तमाम तर पेशेंट्स को आप लोग मेडिसिन्स डिस्पेंस करें, ठीक है। Then total parenteral total parenteral nutrition manufacturing, यानी कि आप लोग टीपीएन को भी मैन्युफैक्चर करते हो, ठीक है। ये एक ऐसी प्रिपरेशन है या फिर आप लोग कहते हो एक ऐसी डोजेज फॉर्म है जिसके अंदर तमाम तर न्यूट्रिशंस मौजूद होती हैं जो कि एक इंसानी जिस्म के लिए ज़रूरी हैं। अगर तो इंसान मीन ह्यूमन बॉडी में इन चीज़ों की न्यूट्रिशन की कमी हो जाए तो उस टाइम पर आप लोग ये टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन बैग जो है वो इस्तेमाल करते हैं। Next thing preparation of sterile solution, यानी कि वहाँ पर आप लोग जितने भी सॉल्यूशंस प्रिपेयर कर रहे हैं, खुद प्रिपेयर कर रहे हैं, वो स्टीराइल होने चाहिए, यानी कि जरासीम से पाक हों। और वहाँ पर मौजूद जितना भी अमला है, लाइक नर्सेज मौजूद हैं उधर या पैरामेडिक्स, उनकी आप लोगों ने एजुकेशन भी करनी है और ट्रेनिंग भी, यानी कि आप लोग उनको मालूमात भी दोगे अद्वियात से मुतालिक और उनको आप लोग ट्रेन भी करोगे, ठीक है, यानी कि आप लोग उनको ट्रेनिंग भी दोगे। नेक्स्ट थिंग आप लोगों की आती है क्लिनिकल pharmacy. Clinical pharmacy के बारे में आप लोग कहते हो कि ये pharmacy की एक ऐसी ब्रांच है जिसके अंदर हम लोग किसी भी एक बीमारी से रेलिवेंट तमाम तर मेडिसिन्स, उससे रिलेटेड मीन सारी की सारी चीज़ें, यानी कि आप किस तरह से इलाज करोगे, किस तरह से मैनेजमेंट करते हो, किस तरह से टेस्टिंग डायग्नोसिस करते हो, वो तमाम तर चीज़ें जो कि एक स्पेसिफिक डिजीज़ यानी कि मखसूस बीमारी के लिए है, उसके बारे में हम लोग देखते हैं, राइट।
आप लोग कहते हो according to European Society of Clinical Pharmacy, clinical pharmacy is the speciality of pharmaceutical sciences, यानी कि ये फार्मास्यूटिकल साइंस की एक खसूसियत है जो कि क्या करती है, that deals with the study of drugs और medicine in contrast with their specific diseases, जिसके अंदर हम लोग पढ़ते हैं ड्रग्स और मेडिसिन के बारे में, किसके मीन किसके लिए, उस मखसूस बीमारी के लिए, ठीक है। जो pharmacist clinical pharmacy पे काम करेगा उसको हम लोग क्लिनिकल pharmacist कहेंगे। यहाँ पर हम लोग बात क्लिनिकल pharmacy की करें, ना कि किसी डॉक्टर या फिजिशियन के क्लिनिक की, राइट। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस बात को कंफ्यूज करते हैं और इस चीज़ को मेंशन करते हैं कि वो pharmacist जो क्लिनिक पे काम करता है उसको आप लोग क्लिनिकल pharmacist कहते हैं, जबकि क्लास ऐसा कतन नहीं है। वो pharmacist जो क्लिनिकल pharmacy पे काम करता है, जो कि एक स्पेसिफिक डिजीज़ से रेलिवेंट तमाम तर मालूमात आपको देगा, ड्रग्स, मेडिसिन सब कुछ देगा, तो उस, उस pharmacist को आप लोग क्लिनिकल pharmacist कहते हो। और उसके मेन responsibilities यानी कि उसके जो अहम जो उसकी जिम्मेदारियां हैं एक क्लिनिकल pharmacist की, वो क्या हैं, that medication review in comparison with the diagnosis. आपको चाहिए कि आप लोग मेडिकेशन को यानी कि जो अद्वियात दी गई हैं उसको एक दफ़ा नज़र मीन नज़र डालें, उसको दोहरा लें कि क्या mean with in comparison with the diagnosis, कि उसको कौन सी बीमारी मीन तशख़ीस की गई थी, कौन सी बीमारी उसकी लिखी हुई है और उसके अकॉर्डिंग उसको कौन सी मेडिकेशन दी गई हैं, उसके बारे में आप लोग एक दफ़ा रिव्यू कर लें। Then study about the drug interactions, आप लोग ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में भी पढ़ते हैं फॉर स्पेसिफिक प्रेस्क्रिप्शन, मखसूस नुस्खों के लिए। फिर आप लोग एडवर्स ड्रग रिएक्शंस भी देखते हैं, यानी कि जितने भी एडवर्स ड्रग रिएक्शंस हैं उनको देखेंगे और प्रोफाइलिंग यानी कि उसको आप लोग दर्ज कर लोगे। प्रोफाइलिंग अमूमन लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है लाइक जितने भी जो मुजरिम होते हैं उनका केस दर्ज करने के लिए, ठीक है। मकसद ये कि एक ऐसी, एक ऐसा किस्सा यानी कि एक ऐसा किस्सा लिखना कि किस तरह से ये बीमारी शुरू हुई थी, आपने कौन सी मेडिसिन ली थी, उसका आपके ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ा, कितने दिन तक पड़ा, या फिर आपको उस मेडिसिन को इस्तेमाल करने पर कौन-कौन से मुज़िर असरात यानी कि साइड इफ़ेक्ट्स या एडवर्स इफ़ेक्ट्स आपके बॉडी के ऊपर ज़ाहिर हुए, वो तमाम तर चीज़ें that is called profiling, profiling कहलाती हैं। अगर आपके पास प्रेस्क्रिप्शन आता है, उसके ऊपर ड्रग एडवर्स ड्रग रिएक्शंस लिखे हुए हैं, तो उसको आप लोग प्रोफाइल करोगे, यानी कि किसको हुआ है, कब हुआ था, क्या लिया था और कौन-कौन से सिम्टम्स अपीयर हुए, वो सब कुछ। देन फार्माको इकोनॉमिक स्टडीज़, आप लोग फार्माको इकोनॉमिक स्टडीज़ पर भी फोकस करते हैं। फार्माको यानी कि अद्वियात और इकोनॉमिक यानी कि मुआशी, यानी कि ऐसी स्टडीज़ जिसके अंदर अद्वियात को इकोनॉमिकली आप लोग देखते हो कि किस तरह से आप लोग मेडिसिन को, कितनी मेडिसिन यानी कि आपके कस्टमर की या पेशेंट को जो आप दे रहे हो, तजवीज़ कर रहे हो, या सॉरी आप लोग जो पेशेंट को दे रहे हो मेडिसिन।
वो उसकी कीमत क्या है, क्या वो अफोर्ड कर सकता है, या अगर उसका कोई अल्टरनेट कम प्राइस में ऑफ इक्वल थेराप्यूटिक इफ़ेक्ट, यानी कि असर में कमी ना हो, मयार में कमी ना हो, लेकिन आप लोगों का जो प्राइस है, कीमत है, वो कम हो, अगर आप लोग ऐसे आपके पास कोई अल्टरनेटिव ड्रग है तो आप लोग वो भी दे सकते हैं। यानी कि हम लोग इसके अंदर ड्रग विद इकोनॉमिक यानी कि मुआशी उसके ताल्लुकात के साथ हम लोग स्टडी करते हैं। लास्ट थिंग, आपकी अपनी फार्मेसी के ऊपर एक ड्रग फॉर्मुलरी होनी चाहिए, यानी कि लिस्ट ऑफ ड्रग्स। हर फार्मेसी पर डिफरेंट तरह के डिफरेंट स्टैंडर्ड की ड्रग फॉर्मुलरी पाई जाती हैं। आपके पास hospital pharmacy में लिस्ट लिस्ट ऑफ ड्रग होगी, जबकि अगर आप लोग रिटेल फार्मेसी पे देखते हैं तो आपके पास लिस्ट ऑफ ड्रग होगी with manufacturing date, expiry date and then retail price और उसकी main manufacturing price. At the end therapeutics. Therapeutics के बारे में आप लोग कहते हैं कि ये मेडिकल साइंस की एक ऐसी ब्रांच है that deals with the treatment of disease, यानी कि जो कि डील करती है किसी भी बीमारी के इलाज के लिए। उस इलाज में आप लोग इन सब कुछ लेकर आते हो कि किस तरह से आपने उसकी डायग्नोसिस की, उसको कैसे तशख़ीस किया, फिर आप लोग इस किस तरह से इलाज मुआलजा कर रहे हो, कौन से मेडिसिन दे रहे हो, कब कब दे रहे हो, कौन कौन से टेस्ट करवाए थे आपने, या वो तमाम तर चीज़ें जो एक बीमारी को ठीक करने के लिए लाजिम होती हैं, वो तमाम तर उन तमाम तर चीज़ों को आप लोग थेराप्यूटिक्स कहते हैं, राइट। आई होप कि आज का लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन करना है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। Thank you so much.